भाई हमें फंक्शन दे रखा है from real numbers to real numbers और फंक्शन है एक्स स्क्वायर्ड। हमें चेक करनी है Injectivity और Surjectivity. चलो भाई फंक्शन लिखो और Injectivity चेक कर। यार आप देखो कि एफ ऑफ वन क्या है, वन स्क्वायर्ड जो कि होता है वन, और एफ ऑफ माइनस वन क्या है, माइनस वन स्क्वायर्ड जो कि होता है वन। तो आपने वैल्यूज तो अलग अलग डाली थी पर आउटपुट सेम आ गया, तो ये वन वन तो नहीं है। पर ये मैथमेटिकली कैसे दिखाएं? हम निकालेंगे एफ ऑफ एक्स वन और एफ ऑफ एक्स टू, इन दोनों को बराबर पुट करेंगे और डिड्यूस करने की कोशिश करेंगे ये एक्स वन एक्स टू के बराबर है। अगर आप ऐसा नहीं कर पाए तो ये वन वन नहीं होगा। अब उम्मीद है कि इस क्वेश्चन में हम ये नहीं कर पाएंगे। तो चलो भाई मेथड ऑफ अप्रोच हमने यहाँ साइड में लिखा। एफ ऑफ एक्स वन निकालेंगे, एफ ऑफ एक्स टू निकालेंगे, अब दोनों को बराबर पुट करेंगे। करो भाई, ये आएगा, यहाँ से आप निकालोगे कि एक्स वन है प्लस माइनस एक्स टू, तो वो हमने लिख दिया। अब इसका क्या मतलब कि वन जो है वो वन के भी बराबर है एंड वन है माइनस ऑफ माइनस वन। दोनों ही चीजें पॉसिबल हैं क्योंकि यहाँ पे दोनों ही रियल नंबर्स के हैं, तो इसलिए ये वन वन नहीं है। और इंग्लिश में आप लिखोगे x one does not have unique image so it is not one one. फिर आप चाहे तो एग्जाम्पल भी दिखा सकते हो जो मैंने आपको अभी बताया था। हो गया भाई। अब हम चेक करेंगे Surjectivity. फंक्शन लिख दो यार, हम मान लेते हैं कि ये है y के बराबर, तो एक्स स्क्वायर्ड हो जाएगा y, तो x हो जाएगा प्लस माइनस रूट वाई। अब क्योंकि y रियल नंबर्स में से है तो y नेगेटिव भी हो सकता है, तो मैं मान लेता हूं कि वो है माइनस थ्री। तो क्या root of minus three real है? नहीं भाई, ये तो इमेजिनरी नंबर होता है, तो इसलिए ये तो ऑन टू भी नहीं है। बस यही वाली बात आप फेयर में बता दो, फेयर में बताएंगे सब कुछ सेट हो जाएगा, आंसर आ जाएगा।